जे जिनेंद्र, जे भोलेनाथ दोस्तों, दस बच के 15 मिट हुए हैं, 28 मार्च 2019 एक्सपाइरी मार्च सिरीज की, तो सब को याद होगा कल मैंने टाइम दिया था, 10 बच के 11 मिनिट तक मूल नक्षत रहेगा, वहां तक जो हाई बनेगा, वो बन जाएगा, उसके बाद वो हो गया, तो इस मूल लक्षत्र का निफ्टी का जो हाई है, वो 11.546 का है, जो कि कल बना था, 11.546 का है, जो कि कल बना, और आज 10 बच के 11 मिनिट तक हाई, 11.521 है, 11.521 है निफ्टी स्पॉर्ट का, कल का हाई 546, अब मैं बोलता हूं, अगले 10 ट्रेडिंग डेश, अगले 10 ट्रेडिंग डेश, यह 11.546 का हाई, नहीं टूटेगा निफ्टी में, स्पॉर्ट का, और दूसरा, आज का मैंने जो एक्सपेक्टेट केंडल भी बनाया था, कल के पोस्ट में, कल के वीडियो में, वो 505 से 510 के बीच का हाई बता है, तो आज अभी तक, 10 बचके 11 मिनिट तक 11.521 का हाई बना, आप लोग देख लीजे, और अब मुए बोलता हूँ, आज ही 11.415 तक आएगा निफ्टी, या 11.420 तक, आज ही आएगा, स्पॉर्ट, हाई बन चुका है, 521 का आज का दिन का भी, और कल तक का जो हाई 546 वो तो तूटने वाला भी नहीं है, अगले 10 ट्रेडिंग डेज, चलिए, और इसके अलावा मेरे पोस्ट दिखा देता हूँ, आज के, सारे, तो ये देखे है, अभी 3 मिनिट पहले मैंने डाला था, 10-11 बच के बाद सेलिंग आ गई, और उसके पहले मैंने लिखा था, 6 मिनिट पहले, 10 बच के 10 मिनिट पहले, 10 ग्यार हो गई है, हाई, 11-546 निफ्टी स्पोर्ट कल वाला, अब अगले 10 ट्रेडिंग रिस, नहीं टूटे का सब को एडवांस में, ठीक है, और ये 17 मिन पहले मैंने दिया था, यानि कि, एक्जेक्ली 10 बचे दिया था, सेल अप्रेल बैंक निफ्टी फूचर्स, 30,315 पे, अप् ठीक है, कल के ये 23 मिनिट पहले लिखा होगा, 9 बच के 35 मिनिट पहले लिखा है, कल के वीडियो में देखा होगा, आप लोगों ने, मैंने एक्सपेक्टेड केंडल हाई, और ये 36 मिनिट पहले लिखा था, 9 चालिस को, 10-11 एम तक बच जो हाई बन गया, 100 बन गया, मूल नक पहले लिखा है, और ये आज का गूड मॉनिंग पोस्ट, जो मैंने 8 बच के 37 मिनिट शुबह लिख दिया था, 8 बच के 37 मिनिट, लेकिए इसको क्या है, येस्टरेड़े 8.20 एम, to 10-11 एम, today, मून is in मूला नक्षत्रा, if you remember, I have proved quite a lot of times in past, that during the मूल नक्षत्रा, whatever high or low is made, it lasts for next 10 trading days at least, yesterday high was 11.546 और in squat and आज 10 बच के 11 मिट तक का high देखना है, और yesterday low was 413, तो आज 10 बच के 11 मिट तक का low भी देखना है, most probably yesterday high of will not get broken in next 10 trading days at least, if 10-11 एम तक कोई नया है और नहीं बन जाए, one more condition is yesterday's low 413 और whatever new low is made till 10-11 will not be broken, but both conditions have possible, but I will go with the first condition means 11.546 will not be broken, in next 10 trading, ये सारे चीज आपको दिखा दिया दोस्तों, अब बोले नात के उपर है, मैं सही हूं या गलत, वो पूरूफ करेगा, so thanks a lot, J. J. जिनंद्रा, J. बोले नात, और वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करें अपना प्यार दीजे, और अगर पसंद नहीं आए तो डिस्लाइक करें दोस्तों, थैंक्स